Hello everyone, welcome back to our channel. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड्स। तो आज मैं आपके साथ बहुत ही अच्छी टिप्स शेयर करने जा रही हूँ। अक्सर इन बॉटलों को हम फ्रेंड्स लेकर आते हैं और इसे यूज़ करके फेंक देते हैं, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक की बॉटल हो, पानी की बॉटल हो या फिर आ, किसी भी जूस वगैरह की बॉटल हो। तो इनका ना बहुत अच्छा यूज़ आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो I hope आपको पसंद आएगा और उसके बाद आप इसे नहीं फेंकेंगे। चलिए फटाफट से यूज़ देखते हैं क्या क्या कर सकते हैं हम इसका। सबसे पहले मैंने छोटा वाला ये कोल्ड ड्रिंक का बॉटल ले लिया है और इसका सबसे पहले हम रैपर निकाल देंगे। फ्रेंड्स, अक्सर ना हम जिन चीज़ों को कबाड़ समझ के फेंक देते हैं ना, कभी-कभी आप उन्हें सोचिए कि उससे आप क्या-क्या चीज़ यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हर एक चीज़ का ना कोई ना कोई यूज़ ज़रूर होता है। तो उसे फेंकने से पहले हमें उसका यूज़ अच्छे से कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करना है, आपको जो नीचे का बेस है ना उसे कट करके निकाल लेना है। बहुत अच्छा इसका मतलब पतला इसका प्लास्टिक होता है, ज़रा सा आप उसमें निशान लगाओगे ना बहुत ईजी से सीज़र से ही कटिंग हो जाती है, ठीक है। तो इसे नीचे का मैं कट कर ले रही हूँ और इसे कट करके भी आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि ऊपर वाले का हमें काम ही नीचे, जैसे बच्चे पेंटिंग कलर करते हैं ना, तो आप उनको इसमें देखिए तीन से चार सेक्शन मिल जाते हैं, पानी डाल के कलर से आप उसे बच्चों को दे सकते हो, अपने स्कूल ले जाके इसमें कलरिंग वाला काम भी कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा, कोई भी चीज़ फेंकने से पहले आप उसका यूज़ ज़रूर करिए। उसके बाद देखिए ये बॉटल पे मैंने इस तरीके का एक मार्क बना लिया है, ठीक है। मार्क बनाने से क्या होता है ना, कटिंग करने में हमको इजी रहता है। तो कुछ इस तरीके से मैंने मार्कर से मार्क कर लिया है, ठीक है। अब ये बहुत अच्छे से कट जाएगा क्योंकि प्लास्टिक पतली होती है, तो कटिंग करने में भी बहुत आसानी हो जाती है। तो ये जो है ना, आप सोचेंगे क्या मैं बना रही हूँ, और ये बहुत अच्छी चीज़ बनती है फ्रेंड्स, और आपके डेली के काम में ये आने वाली है। तो इसे आप ज़रूर से बना के रख लीजिएगा, बहुत आपको पसंद आएगा। मैं आपको दिखा रही थी डिज़ाइन, देखिए किस तरीके से मैं कट कर रही हूँ, ठीक है। तो चलिए इसे मैं कट करती हूँ और फिर आप जब देखोगे इसका यूज़ ना आपको बेहद पसंद आने वाला है। और इससे क्या करोगे ना, आपके घर में जितने भी इस तरह के बॉटलें होंगी ना, आप दो तीन इसका बना के ना घर में जब यूज़ करोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा ये पसंद आने वाला है, ठीक है। तो ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और कट करके आपको ना थोड़ा सा इसमें फिनिशिंग दे देनी है ताकि कहीं से भी हमारे हाथों में ना लगे। अगर आप चाहो तो सीज़र मतलब नाइफ़ को गर्म करके भी चारों तरफ से लगा दोगे तो एकदम बराबर से हो जाएगा। वैसे मैंने बराबर ही कट कर लिया है, कोई इसमें गुंजाइश नहीं है कटने वटने का, ठीक है। तो बहुत अच्छे से आप इसको कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर कोई सजेशन आपके पास कोई अच्छी टिप्स है तो मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मेरे चैनल पे मैं इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस भी लेकर आती रहती हूँ जो आपके लिए बेहद यूज़फुल होती है। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे से कट कर लिया है और इसका आप सोच रहे होंगे मैं क्या यूज़ करूँगी ना, क्योंकि इसका मैंने जिस तरह से कटिंग किया है ना वो आपको देख के समझ में नहीं आ रहा होगा कि इसका हम क्या यूज़ करने वाले हैं। ये एज ए ऑर्गेनाइज़र हम इसको क्या करेंगे, है ना, आपको लग रहा होगा। तो देखोगे तब आपको ये समझ में आएगा। अब देखिए कुछ इस तरीके से इसका जो डिज़ाइन है वो हमने कट कर लिया है और बहुत अच्छे से मैंने इसको कट कर दिया है, कहीं से भी इसमें धार वगैरह नहीं है।
अगर आपका फिनिशिंग नहीं आता है तो जैसे मैंने आपको बताया, आप एक नाइफ़ को गर्म कर लीजिए और गर्म करने के बाद इसको चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा घुमा देंगे ना तो एकदम अच्छे से फिनिशिंग आ जाएगी। अदरवाइज़ इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे से ये वर्क कर लेता है। तो चलिए अब हम इसका क्या यूज़ करेंगे, चलिए मैं दिखाती हूँ आपको। फ्रेंड्स, अक्सर आपके घरों में दाल हो गया, आटा हो गया, चावल हो गया, ये सब चीज़ें हम कंटेनर में रखते हैं, है ना। और इसको निकालने के लिए हम लोग मोस्टली क्या करते हैं, सभी लोग ऐसे ही करते हैं, एक कटोरी या फिर एक ग्लास या फिर कोई प्लास्टिक का कंटेनर हो वो हम इसमें डाल देते हैं। इससे क्या होता है, देखिए मैंने कटोरी डाली हुई तो मेरी कटोरी ये फंसी हुई है, इसको मैं किसी और यूज़ में कर सकती थी, तो इसे मैंने अब निकाल दिया है। और ये जो मैंने ऑर्गेनाइज़र बनाया है ना, ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इससे आप अपना दाल निकाल सकते हो, चावल निकाल सकते हो, आटा निकाल सकते हो और इस तरीके के छोटे छोटे ऑर्गेनाइज़र बना के ना आप अपनी दालों को अच्छे से निकाल सकते हो। बहुत अच्छे से ये वर्क करता है, बहुत हैंडी रहता है और सुंदर भी लगता है, है ना। कितना जिस बॉटल को हम कबाड़ समझ के फेंक देते थे, देखिए कितना अच्छा उसका यूज़ हो गया है। तो मैंने इसे यूज़ बनाया है अपने दाल को निकालने के लिए और मैं एक दो और ऐसे बनाऊंगी, जैसे मैं आटा निकालने के लिए बनाऊंगी, राइस निकालने के लिए बनाऊंगी, तो बहुत अच्छा इसका यूज़ हो जाएगा। और प्लास्टिक का है तो इसका कोई दिक्कत भी नहीं है। चलिए, I hope आपको ये टिप्स पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो बॉटल को ही लेकर है। फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है, जब दाल वगैरह हम लेकर आते हैं, झिल्ली में रहती है ना, तो उसे बार बार गठान लगाना, बार बार खोलना और निकालना बहुत दिक्कत का काम हो जाता है। और मान लो हमारे पास कंटेनर एक्स्ट्रा नहीं है तो हम इसमें रखें तो किसमें रखें। तो सेम ये जो बॉटल है इन्हीं का ही यूज़ हम करेंगे और बहुत अच्छे तरीके से करेंगे, जिसे देखकर आपका दिल खुश हो जाएगा। अगर आप बैचलर्स हैं, कॉलेज में हैं, तो आपके पास इतना सामान नहीं होता है कि आप चीज़ों को सुरक्षित रख पाओ, डब्बे हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, बहुत सिंपल सा हैक ट्राई करना है। आपको क्या करना है, आ, एक यही वाला बॉटल जो है इसको ले लेना है, इसके ऊपर का जो पोर्शन है उसे हमें कट कर लेना है बहुत थोड़ा सा, जैसे कि मैंने ये कट किया है, ठीक है। आप इसे कम भी कट करोगे तो चल जाएगा, ठीक है। तो इसे मैंने कट कर लिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, आप देखोगे ना तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब इस झिल्ली को हम इसके अंदर से निकालेंगे और इस तरीके से हम रख देंगे, ठीक है। अब आप जो एक्स्ट्रा वाला निकला है उसे कटिंग कर लेना। उसके बाद आप देखोगे जब इसमें से ना ढक्कन लगाओगे ना तो बहुत अच्छा एक हमारा ऑर्गेनाइज़र रेडी हो जाएगा। कोई भी दाल वगैरह आपको निकालनी रहेगी ना तो बार बार आपको गठान नहीं लगाना पड़ेगा। आप सिर्फ ढक्कन को खोलोगे और अपनी दालों को या जो भी चीज़ें आप रखी है ना उसको बड़े आसानी से निकाल पाओगे। तो मैं जो किनारे वाला पोर्शन है ना इसको कट करके निकाल लेती हूँ ताकि और भी अच्छा लगे। आप चाहो तो छोड़ भी सकते हो, बट निकाल लेते हैं, निकालने से ज़्यादा बेटर लगेगा। तो इस तरीके से आप अगर नई नई गृहस्थी शुरू कर रहे हो या कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हो, आप हॉस्टल में रहते हो, तो आप इस तरीके से जुगाड़ करके अपनी चीज़ों को सुरक्षित रख सकते हो, जिससे निकालने में भी सुविधा होती है, रखने में भी सुविधा होती है और चीज़ें हमारी ख़राब नहीं होती, सबसे बड़ी बात।
काफ़ी हैंडी हो जाता है। तो देखिए मैंने बॉटल का आपको दूसरा यूज़ भी बता दिया है। I think आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप्स की तरफ, जो कि ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। फ्रेंड्स आजकल ना सबकी आई साइट बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जा रही है और हम लोग सुई स्टिचिंग का काम अगर ज़रा सा भी करना होता है ना, जितना स्टिचिंग में टाइम नहीं लगता उससे ज़्यादा टाइम तो हमको सुई में धागा डालने में लगता है। तो उसी के लिए आज हम बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे। फ्रेंड्स चाबियाँ हम सबके घरों में होती है, कुछ एक्स्ट्रा भी होती है, कुछ बेकार भी होती है, तो उसी से हम इस ऑर्गेनाइज़र को बनाएंगे। और सबसे बड़ी बात, आप चाहो तो इस ऑर्गेनाइज़र को बना के परमानेंटली रख भी सकते हो, ताकि जब भी आपको सुई डालना रहे आपको किसी की मदद की ज़रूरत ना पड़े, आप फटाक से काम कर लो। तो इसके लिए आप देख सकते हो मैंने ना ये इस वाली झाड़ू ले ली है और इस झाड़ू का हमें एक रस्सी निकाल लेना, मतलब एक टुकड़ा, एक डंडी निकाल लेनी है। काफ़ी पतला होता है, आपको पता ही है ये, आपको विश्वास नहीं होगा किस तरीके से इससे हम धागा डालेंगे। ट्रस्ट मी, बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनता है और इससे हम बहुत अच्छा काम कर सकते हैं सुई में धागा डालने का, ठीक है। तो एक मैंने कट कर लिया है, तोड़ लिया है। अब आपको क्या करना है, इसको ना अच्छे से साफ़ कर लेना है। जैसे इसमें रेशे रेशे लगे होते हैं ना, तो आप इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिएगा। हाथों से इस तरीके से आप खींचोगे तो एकदम चिकना हो जाएगा, प्लेन हो जाएगा, तो हमारा काम करने में हमको आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से मैं इसको क्लीन कर ले रही हूँ। फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई पतला सा तार हो ना, तो आप उस तार का भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि झाड़ू की सीख का आपको पता ही है कितना पतला होता है, क्योंकि सभी के घरों में होता है। उतना ही पतला आपके पास अगर वायर होना, कोई तार वगैरह होना, तो आपका काम और अच्छा बन जाएगा, क्योंकि ये बाल के साइज़ का होता है, बहुत पतला होता है। तो अगर वो रहे ना तो आप अपने काम को और आसानी से कर लोगे। अब देखिए मैंने इसको कुछ इस तरीके से मोड़ दिया है, ठीक है। अभी आपको दिखाई दे के समझ में आ जाएगा, ज़्यादातर ये देखने से आपको अच्छा समझ में आएगा। ये देखिए मैंने इसको इस तरीके से मोड़ दिया है और मोड़ने के बाद क्या करना है, हमें ले लेना है सेलो टेप और ले लेनी है चाबी, ठीक है। तो इस तरीके से हमें इसको इस सेलो टेप मतलब इस चाबी में डाल के ना हमें सेलो टेप से इसको स्टिक कर देना है, चिपका देना है, ठीक है। इसको चिपकाने के बाद फिर मैं आपको इसका यूज़ बताऊंगी। अभी आपको पता नहीं कैमरे में ठीक से दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, मैं भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये डिज़ाइन बन जाएगा, ठीक है। अगर आप तार का बनाओगे ना तो और अच्छा परमानेंट आपका एक टूल रेडी हो जाएगा, जो मार्केट में ख़रीदने से मिलता है शायद, बट ये घर में बहुत अच्छा बन जाता है। अब आपको क्या करना है, दोनों को जोड़कर सुई को पहले अंदर ले लेना है, बड़ी आसानी से आ जाएगा अंदर, क्योंकि ये थोड़ा कड़ा होता है झाड़ू की सीख, तो अंदर आ गया। अब आपको धागा लेना है और धागे को आपको दोनों के बीच से निकालना है, मतलब जो झाड़ू का है ना उसके बीच से आप धागे को फटाक से निकाल लीजिए बस। अब आप सुई को खींच दीजिए, जिस सुई को आपने पीछे रखा हुआ है, बस इस सुई को आप खींच देंगे और ये धागा हमारा फटाक से चला गया। देखिए कुछ सेकेंड्स भी नहीं लगा और हमारा काम हो गया। तो ये टिप्स ना बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और बहुत ज़्यादा काम की है, घंटों का काम हमारा हो जाता है मिनटों में। देखिए इस टूल को आप बना के रख सकते हो। I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो please like share comments and subscribe my channel. Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.